एक बार एक छोटे से गांव में, जहां के लोग पुरानी कहानियों में विश्वास नहीं करते थे, एक परी की कहानी थी। परियां हमेशा से ही हमारे दिलों में रहती हैं, लेकिन इस गांव में एक खास परी थी जिसका नाम अलीशा था। हर रात जब सब सो जाते, अलीशा गांव के किनारे के जंगल में जाती और अपने जादुई संगीत से सबको बहका देती थी। एक दिन एक यात्री गांव में आया और उसने परी के बारे में सुना। यात्री ने परी से मिलने की कोशिश की। उसने पूछा, क्या ये सच है यहाँ एक परी रहती है? गांव के लोग हंस पड़े और कहने लगे, परियां सिर्फ कहानियों में होती हैं, यहाँ तो सिर्फ असली इंसान रहते हैं। पर यात्री का मन नहीं माना। वो रात को जंगल में गया और अलीशा से मिलने की कोशिश की। अलीशा ने उसे देखा और पूछा, तुम यहाँ क्यों आए हो यात्री? यात्री ने कहा, मैंने सुना है तुम एक परी हो। मुझे यकीन नहीं आता, इसलिए खुद देखने आया हूँ। अलीशा मुस्कुराई और बोली, मैं एक परी हूँ, लेकिन मैं कोई भूत नहीं हूँ। मेरा काम सिर्फ खुशियाँ बांटना है। यात्री को यकीन आया और उसने अलीशा से बातें की। वो समझ गया कि परियां सिर्फ कहानियों में नहीं, असली जिंदगी में भी होती हैं, बस उन्हें दिल से देखना पड़ता है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि कुछ चीजें सच में होती हैं, बस हमें उन पर यकीन रखना पड़ता है।